This program is sponsored by PIET NCR College.
This program is sponsored by Viraj Automobiles.
नमस्कार, VOICE OF PANIPAT में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मुस्कान गोयल। जिले में तीन दिनों से 10 या उससे कम केस मिल रहे हैं। सोमवार को दो महिलाओं सहित छह नए केस मिले तो 40 मरीज ठीक भी हो गए। छह केस 97 दिनों बाद मिले हैं। इससे पहले 14 जुलाई को मिले थे। एक्टिव केस का रिकॉर्ड 99 दिन में 200 से कम सिर्फ 194 रह गया। इससे पहले 11 जुलाई को कोरोना के 193 केस एक्टिव थे। पानीपत में कोरोना से एक और मौत हो गई। मृतका पटेल नगर तहसील कैंप की निवासी थी। Civil surgeon doctor Santlal Verma ने बताया कि पटेल नगर की निवासी 62 साल की महिला को सांस लेने में दिक्कत थी। 11 अक्टूबर को उनका स्वाब सैंपल लिया गया और 12 को रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई। उन्हें खानपुर मेडिकल कॉलेज का रेफर किया गया। 19 अक्टूबर की दोपहर करीब एक बजे मरीज ने दम तोड़ दिया। सोमवार को पॉजिटिव मिले केस भगत नगर, ददलाना गुज्जर कॉलोनी, नांगल खेड़ी, भैंसवाल और मतलोडा से मिले हैं। सिविल सर्जन के मुताबिक जिले में कुल 7,813 पॉजिटिव केसों में से 7,435 रिकवर किए जा चुके हैं। एक्टिव केस 194 हैं। अभी तक 102 मरीजों की मौत हो चुकी। पानीपत में कितनी फीसदी आबादी कोरोना की चपेट में आकर स्वस्थ हो चुकी है, इसकी रिपोर्ट पता लगाने के लिए सोमवार को जीरो सर्वे टू शुरू हो गया। पहले दिन 453 लोगों के ब्लड सैंपल लेकर इलाइजा टेस्ट के लिए रेड क्रॉस ब्लड बैंक में भेजे गए। डॉक्टर ललित वर्मा ने बताया कि सर्वे में 19 व 20 अक्टूबर यानी दो दिन चलेगा। ग्रामीण क्षेत्र में 12 और शहरी क्षेत्र में तीन क्लस्टर बनाए गए हैं। टीम सर्वे में जुट गई है। Civil surgeon doctor Santlal Verma के साथ उन्होंने हरिबाग कॉलोनी, शास्त्री नगर कॉलोनी, उगरा खेड़ी, भारत नगर व बबैल रोड पहुंचकर निरीक्षण भी किया। कुल 720 लोगों के ब्लड सैंपल लिए जाने हैं। उम्मीद है मंगलवार की दोपहर बाद तक सर्वे पूरा हो जाएगा। रेड क्रॉस ब्लड बैंक में सैंपलिंग की टेस्टिंग शुरू हो गई। डॉक्टर वर्मा ने यह भी बताया कि एक राउंड में लगभग 90 सैंपल की टेस्टिंग हो सकती है। 720 सैंपल की जांच आठ राउंड में पूरी होगी। इसमें 40 से अधिक घंटे का समय लगेगा। सैंपल की रिपोर्ट डीजी हेल्थ को भेजी जाएगी। जीरो सर्वे वन की तरह परिणाम वहीं से जारी होगा। अभी तक के लिए इतना ही। आगे की खबरों के लिए जानने के लिए VOICE OF PANIPAT को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।